1933 Germany में Hitler के पावर में आने के बाद जर्मन लोगों को एक नई उम्मीद सी नजर आई। कई जर्मन्स को एक्चुअली में लगा कि अब Germany के अच्छे दिन बिल्कुल आएँगे। जर्मन्स में पहले से ही एक डीप रूटेड सा प्रेजुडिस था कि जूस की वजह से जर्मन्स को खतरा है, इसीलिए Germany के इस लेवल ऑफ इंप्रूवमेंट, रिवाइवल या राष्ट्र निर्माण कह लीजिए, उसके लिए जूस की पर्सिक्यूशन नेसेसरी ईविल है। Hitler ने अपनी मन की बातों से Germany का दिल तो जीत ही लिया था और साथ ही साथ उसने nationalism की भावना लोगों के अंदर कूट कूट के भरी थी। कहने का मतलब है हैशटैग नेशन फर्स्ट। हर जर्मन आदमी को देश के लिए जान देने के लिए इंस्पायर किया गया और हर जर्मन औरत को बच्चे पैदा करने के लिए, जिससे जर्मन्स की तादाद बढ़े और वो खतरे में ना रहे। उस समय कई ऐसे बुद्धिजीवी थे जो Hitler की आइडिया से सहमति नहीं रखते थे, लेकिन Hitler के कई भक्त Germany में Hitler द्वारा लाए गए विकास के बारे में बात करते और इन बुद्धिजीवियों को चुप करा देते। दरअसल नाजी Germany में Hitler का सबसे पहला काम नहीं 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 नहीं, नहीं जूस को मारने से पहले Germany की इकोनॉमी को सुधारना था। हैशटैग मेक इन Germany. और यह काफी हद तक सक्सेसफुल भी हुआ था, लेकिन जल्द ही भक्तों को भी यह बात समझ में आ गई कि यह nationalism, ये विकास के पीछे असली मकसद क्या था। और वो मकसद जब सामने आया तो उसके बारे में आप World War 2 के बारे में पढ़ते हो अपने स्कूल की किताबों में।
Aber ist Deutschland, wie Deutschland Hitler ist. Hitler, Sieg!
लेकिन आज deshbhakt के इस एपिसोड में हम बात करेंगे नाजी Germany में हुए सेक्युलरिज्म की मौत और dissent को दबाए जाने की history की, क्योंकि वो कहते हैं ना, history repeats itself. World War 1 के बाद Germany को अपनी हार छुपाने के लिए एक स्केपगोट चाहिए था, अर्थात बलि का बकरा, यानी कि एक फॉल्स नैरेटिव चाहिए था। और जर्मन सोसाइटी में पहले से ही कुछ प्रेजुडिसेस थी जूस के खिलाफ। जल्द ही पूरे Germany में यह बात फैला दी गई कि ज्यूज ने ही जर्मन्स को World War 1 में धोखा दिया था। इस पूरे नैरेटिव को स्टैब इन द बैक के नाम से जाना जाने लगा। फिर क्या था, अपने हिस्टोरिकल और प्रेजेंट फेलियर्स का बोझा जर्मन्स ने जूस के मत्थे दे मारा। कोई भी सवाल पूछो, बस वही 70 साल जूस की गलती का बहाना आगे आ जाता था। रूमर्स तो यह भी फैलाए गए कि ज्यूज वॉर का फायदा उठा रहे थे और पैसे कमा रहे थे, साथ ही साथ वो युद्ध में नहीं जा रहे थे, उससे बच रहे थे। इस सब के चलते Germany के लोगों में जूस के प्रति हेट्रेड बढ़ना शुरू हुआ और नाजी सोच घर बैठ गया।
Hitler के अकॉर्डिंग जूस ह्यूमंस तो थे ही नहीं, नोमैड्स भी नहीं थे, ना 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 ना, घुसपैठिया भी नहीं थे, बल्कि थे पैरासाइट्स यानी दीमक, वो दीमक जो Germany के रिसोर्सेस को खा जा रहा था। जल्द ही सरकार जूस के खिलाफ नए लॉज लाने लगी, जैसे कि जूस और बाकी जर्मन्स की शादी नहीं हो सकती है, बेसिकली लव जिहाद को रोकने के लिए। और जब 1993 में Hitler Germany का चांसलर अपॉइंट हुआ, तब तक नाजिज्म पूरे Germany में अच्छे तरीके से फैलने लगी थी। जब सभी लोगों ने जूस को एंटी नेशनल कम्युनिटी समझना शुरू कर दिया, तो अगला स्टेप आया इस कम्युनिटी को कमजोर करने का। और जब आप किसी कम्युनिटी को कमजोर करना चाहते हो तो आप क्या करोगे सबसे पहले? नहीं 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 नहीं, मेरा मतलब आपसे नहीं है, आपने कहा कि इस कम्युनिटी के खिलाफ कभी कुछ कहा है या सुना है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली Germany में ऐसा हुआ ना, जूस को कमजोर करने के लिए सबसे पहला कदम उठाया उनका आर्थिक बॉयकॉट करना। पावर में आते ही सबसे पहले Hitler ने फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1993 को Germany के लोगों को सभी जूइश शॉप्स को बॉयकॉट करने को कहा। लोगों ने सोचा, लेकिन फिर बोला कि भाई Hitler ने ऑर्डर दिया है, कुछ सोच के ही बॉयकॉट करवा रहे हैं। जगह-जगह जूस के शॉप्स को मार्क किया गया, बंद कर दिया गया, दुकानों के कांच तोड़ दिए गए और जल्द ही एक नया लॉ भी ले आया गया जिसके तहत कोई भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट या माने सरकारी पोस्ट जूस को नहीं मिल सकता था। Germany में एंटी सेमिटिज्म मतलब एक तरीके का जूइश फोबिया चरम सीमा तक पहुँचने लगा। इस बीच 1936 में Germany में समर ओलंपिक्स होने थे। इन समर ओलंपिक्स में आए दूसरे देशों के लोगों के सामने एक शो पेश किया गया। Germany में सब चंगा सी, सभी एंटी जू पोस्टर्स हटा दिए गए, बेसिकली एक वर्चुअल दीवार खड़ी कर दी गई रातों रात, जिससे दूसरे देशों के लीडर्स को ना Germany के जूस की तकलीफ ना उनका परसिक्यूशन नजर आए। इसको कहते हैं Hitler का मास्टर स्ट्रोक। अब देखिए, सिटीजनशिप को लेकर नाजीज की क्रोनोलॉजी बिल्कुल सिंपल थी। जूस के खिलाफ नफरत घोलने के बाद, उनको इकोनॉमिकली कमजोर करने के बाद, नाजीज ने उन्हें सेकंड क्लास सिटीजन बनाने के लिए लॉज पास करने शुरू किए। जूस का परसिक्यूशन होना तो शुरू हो ही गया था, अब Germany को आर्यन राष्ट्र बनाते हुए उन्होंने कुछ लीगल कदम उठाए, जूस को सेकंड क्लास सिटीजन बना दिए। सबसे पहले न्यूरमबर्ग में नाजी पार्टी ने अपनी चाणक्य नीति लगाते हुए लीगली जूस का स्टेटस जर्मन जूस से बदलकर जूस इन Germany कर दिया। वैसे जूस का प्रोसिक्यूशन तो काफी सालों से चल रहा था, लेकिन अब जूइश इमिग्रेंट्स को जर्मन सिटीजनशिप भी नहीं मिलने वाली थी। यह लॉ Germany को आर्यन राष्ट्र बनाने के लिए बहुत अहम कदम था। नाजी Germany के इनफेमस concentration camps के बारे में आज तो पूरे दुनिया को पता है।
लेकिन शुरुआत में ये कैंप्स डिटेंशन सेंटर की तरह काम करते थे और Germany ने पूरे दुनिया को इन कैंप्स के बारे में कुछ नहीं बताया था, छुपा के रखा था। जनवरी 1933 में Hitler पावर में आया और मार्च 1933 में Germany का पहला concentration camp बनना भी शुरू हो गया था। भाई जहाँ तक बात नए बिल्डिंग के निर्माण की हो तो Hitler वहाँ कोई देरी नहीं करते थे। हम्म। इनिशियली ये कैंप्स जूस को नहीं बल्कि पॉलिटिकल डिसिडेंट्स, मतलब नाजी पार्टी जैसे राष्ट्रवाद पार्टी के खिलाफ आवाज उठाने वालों को डिटेन करने के लिए बनाया गया था। धीरे-धीरे इन कैंप्स में क्रिमिनल्स को भी डिटेन करने लगे। नवंबर 1938 में हजारों जूस को इन concentration camp में भेजा गया और उन्हें छोड़ते समय उनको बोला गया गो टू। शायद जर्मन्स को लगा था कि जूस के लिए कई देश हैं जाने के लिए दुनिया में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इवन यूनाइटेड किंगडम ने दस हजार जूइश बच्चों को तो अपने देश में जगह दी, लेकिन अडल्ट्स को नहीं दिया। फिर क्या होना था, इन कैंप्स में जितने हेल्दी लोग थे उनसे हार्ड मैनुअल लेबर करवाया गया और जितने हेल्दी नहीं थे उन्हें मार डाला गया। नाजी Germany में अपना propaganda फैलाने के लिए media का बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल किया गया था। Hitler media की पावर को बहुत अच्छी तरीके से समझते थे और नई टेक्नोलॉजी का यूज भी भरपूर तरीके से करते थे। खासकर इस बात पर भी ध्यान दिया गया कि रेडियो और न्यूज़पेपर्स में सिर्फ नाजी ideology दिखे। Hitler की रॉ विजडम, उनकी बहादुरी के किस्से, media में दिन भर यही हाईलाइट होता था कि कैसे Hitler दिन रात Germany को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं।
Whether you agree with his doctrines or not, it must be admitted that the leadership of Hitler has united the German people for the first time since the war.
ऐसा ही एक प्रमुख एडिटर था जूल्स स्ट्राइचर, जो Germany में जूस के खिलाफ नफरत और Hitler का propaganda फैलाता था। इस एक आदमी ने जूस के खिलाफ इतनी नफरत घोली, इतनी नफरत घोली कि जब Germany की हार हुई युद्ध के बाद, इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल ने इस आदमी को क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी के तहत दोषी पाया। 1946 में उसकी फांसी हुई। लेकिन Hitler के हार के पहले एक पूरी पीढ़ी का नाश किया गया। सिर्फ नाजी ideology की किताबें स्कूल्स में पढ़ाई गई, एंटी नाजी आइडियाज वाली सभी किताबों को जला दिया गया। मतलब वहाँ स्कूल्स की किताबों में history को ही बदल डाला गया। सभी स्कूल्स की किताबों में यह पढ़ाया गया कि Aryan race is the supreme race और बाकी सब विदेशी ताकतें, आ, हैरी पॉटर के शब्दों में बोले तो वो मगल्स थे, मड ब्लड माने लोअर। बुक्स और न्यूज़पेपर पर तो वैसे भी लोगों का उतना ही ध्यान होता है जितना <laughs> लंच से पहले वाले क्लास पर वो देते हैं, लेकिन फिल्म्स पर लोगों का बहुत ध्यान होता है और फिल्म से लोगों पर प्रभाव भी उतना ही पड़ता है। यह बात Hitler बहुत अच्छी तरीके से समझते थे, इसीलिए खुद पर पिक्चर बनवाते थे। Hitler की खास फिल्म मेकर हुआ करती थी Leni Riefenstahl, जो Hitler की propaganda पर फिल्म बनाती थी। यही काम था उनका। तो पूरा का पूरा media, पूरा का पूरा मूवी इंडस्ट्री Hitler की गोदी में था।
Hitler के इशारे पे फेक news फैलाया जाता था और Hitler से कभी कोई सवाल नहीं कर सकता था। नो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस। सवाल करने वालों को फेस करना पड़ता था योसेफ गोएबल्स जैसे लोगों को, जो इतिहास के पन्नों से लोगों को बस यही समझाते थे कि Germany को पुराने अपने सुनहरे दौर पे जाना है, इसीलिए सवाल बिल्कुल मत करो। और जो कुछ प्रेस्टिट्यूट, मतलब you know media houses, theatre, radio channel थे जो सरकार से सवाल पूछते थे, या तो उन्हें सेंसर कर दिया जाता था या तो उनके जर्नलिस्ट को ही डिटेन कर लिया जाता था। अब ऐसा भी नहीं है कि लोगों ने इसका विरोध नहीं किया। जब भी कोई देश फासिज्म की तरफ जाता है तो कई ऐसे लोग होते हैं, आज की भाषा में बोले तो सेक्युलर टाइप लोग, बुद्धिजीवी टाइप लोग, जो आवाज उठाने की हिम्मत रखते हैं। नाजी Germany में भी जूस के प्रति बढ़ती एट्रोसिटी से परेशान होकर कई छोटे बड़े प्रोटेस्ट हुए थे। ऐसा ही एक प्रोटेस्ट था White Rose Movement, जो Germany के कुछ मेडिकल स्टूडेंट्स ने शुरू किया था। Germany के लोगों ने तब भी यही बोला था कि अरे ये प्रोटेस्ट, ये पॉलिटिक्स, ये स्टूडेंट्स की मतलब की बात नहीं है, उन्हें दूर रहना चाहिए। लेकिन स्टूडेंट्स पीछे नहीं हटे और उन्होंने अपनी हिम्मत से पूरी Germany की सरकार को तब हिला दिया था। बाद में अनफॉर्चुनेटली इन प्रोटेस्टर्स को एग्जीक्यूट कर दिया गया, लेकिन उनकी स्पिरिट आज भी Germany में याद रखी जाती है। सिर्फ स्टूडेंट्स ही नहीं, नाजी Germany के इतिहास में आवाज उठाने के लिए औरतों को भी याद रखा जाता है। 1943 में अचानक नाजी आर्मी ने उन जूस को अरेस्ट करना शुरू कर दिया जिनकी शादी आर्यन औरतों के साथ हुई थी। अरेस्ट के कुछ समय बाद ही उन सभी मर्दों की आर्यन पत्नियाँ रोसेनस्ट्राश पहुँची, जहाँ इन जूस को रखा गया था। धीरे-धीरे भीड़ बढ़ती रही और एक अपने आप में ही प्रोटेस्ट शुरू हो गया। पूरे एक हफ्ते तक रात दिन ये औरतें सड़क के बीचों बीच से हिली नहीं, अपना धरना जारी रखा और अपने हस्बैंड्स को वापस करने की मांग रखी। जर्मन ऑफिसर्स के धमकियों के बावजूद ये औरतें वहाँ से नहीं हिली। आखिर में नाजी पार्टी के सरकार को भी उनके डिमांड्स को मानना पड़ा और सभी जूस को छोड़ना पड़ा। इसे कहते हैं असली घर वापसी। इससे पता चलता है कि student protest और औरतों की जो धरना की जो कहानी है वो बहुत पुरानी है और आज भी उतनी ही दमदार है। 9 नवंबर 1938 को Germany में अचानक सभी जूस के घरों पर अटैक किया गया, उनके शॉप्स में आग लगा दिया गया और यहाँ तक जूस का मर्डर, उनका लिंचिंग और बहुत सारों को तो concentration camps भिजवा दिया गया। बेसिकली रातों रात जूस के खिलाफ एक प्रोग्राम छिड़ गया, माने फुल ऑन, फुल ऑन दंगा। इस रात को नाजी history में कहते हैं the night of broken glasses. एक तरीके से जूस को डराने के लिए एक फाइनल मैसेज था, सारे प्रोटेस्ट, सारा रेजिस्टेंस छोड़ दो, अब तुम्हारी तकदीर हमारे हाथों है। 50 घंटों तक ये Storm troopers सिविलियन कपड़ों में जूस के घर, दुकान, सिनेगॉग माने उनके प्रार्थना स्थल डिस्ट्रॉय कर रहे थे। 90 से भी ज्यादा जूस मारे गए, सैकड़ों इंजर्ड हुए और तीस हजार जूइश लोगों को डिटेंशन कैंप्स भेज दिया गया। बाद में नाजी पार्टीज ने जूस पर ही इल्जाम लगा दिया ये सब वायलेंस का, इसीलिए उनका इंश्योरेंस, उनका कॉम्पनसेशन भी सब छिन गया। ये सिर्फ एक प्रोग्राम, एक दंगा नहीं था, बल्कि आने वाले समय में होने वाले Holocaust का पहला कदम, जिसके बारे में जूस ने भी कभी सोचा नहीं था। अब तक जूस को सिर्फ सोशली और इकोनॉमिकली बॉयकॉट किया जा रहा था, लेकिन इसके बाद जूस को कंप्लीटली खत्म करने की बारी आई। जो उस समय इस सब को देखकर भी दंगा समझकर चुप बैठ गए, उन्हें बाद में पता चला कि यह तो सिर्फ शुरुआत थी फाइनल सॉल्यूशन की, Holocaust की। वॉर खत्म होते होते लगभग 6 मिलियन जूस मारे गए और जो जिंदा बचे न जाने वो कितने सालों तक उस ट्रॉमा को लेकर जीते रहे। नाजी Germany में Storm troopers नामक एक पैरामिलिट्री फोर्स हुआ करती थी, जिनके वायलेंट तरीकों ने Hitler को पावर में लाने में बहुत मदद की थी। ये Storm troopers अलग से ट्रेन होते थे इलेक्शन में वोटर्स को धमकाने के लिए, नाजी रैलीज में पार्टिसिपेट करने के लिए और ऑपोजिशन से लड़ने के लिए। बेसिकली Hitler की पार्टी को सपोर्ट करने वाले लोकल कार्यकर्ता थे और इन सभी लोगों का ब्राउन यूनिफॉर्म हुआ करता था, इसलिए इन्हें brown shirts का नाम मिला। ये ब्राउन कलर और वायलेंस का भी ना रिश्ता इंजीनियर और बेरोजगारी वाला है, कभी ब्राउन शर्ट कभी ब्राउन पैंट। खैर, ये आधी मूछों वाला ट्रेंड के अलावा Storm troopers बनाने का आइडिया भी Hitler का ही था। ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशन नहीं था, बल्कि 1921 में नाजी मूवमेंट को बढ़ावा देने के लिए एक एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पैरामिलिट्री फोर्स था। इनकी अपनी शाखाएँ होती थी, ये अक्सर Hitler और नाजिज्म के सपोर्ट में रैली निकालते थे। बीच में कई कारणों के वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन को बंद करना पड़ा, लेकिन 1931 में दोबारा इसकी शुरुआत हुई। ग्रेट डिप्रेशन के बाद तक ये Storm troopers का परिवार चार लाख से बढ़कर बीस लाख सदस्यों तक हो गया। इन Storm troopers और नाजी पार्टी के बीच में कई कॉन्फ्लिक्ट्स भी होते थे, लेकिन अल्टीमेटली ये brown shirts वाले Hitler के संगीत है और ये Hitler के आर्यन राष्ट्र के सपने को पूरा करने के लिए जुटे रहे। फासिज्म और नाजिज्म का एक और इंपॉर्टेंट फीचर होता है सीमा पर लड़ता हुआ जवान, माने मिलिट्री के लिए प्राइड फील करना और दूसरों को भी एहसास कराना, और जो ऐसा फील ना करे उसको एंटी नेशनल घोषित कर देना। ऐसा ही कुछ हुआ नाजी Germany में भी। सेल्फ प्राइड ही नहीं, नाजी Germany में मिलिट्री एक्सपेंडिचर पर भी बहुत ध्यान दिया गया। बड्डी बड्डी डिफेंस डील, फाइटर प्लेन्स, न जाने क्या क्या। Germany का लगभग आधा वेल्थ आर्मी पर खर्च होने लगा। 1993 में Hitler के चांसलर बनने तक कई ऐसे जर्मन्स थे जो Hitler पर भरोसा नहीं करते थे, लेकिन जल्द ही propaganda और Hitler की मिलिट्री सक्सेस से लोगों ने Hitler को उनका आइडल बना दिया। अगस्त फोर्थ 1934 में राइश प्रेसिडेंट के मरने के बाद Hitler ने तुरंत अपने आप को हेड ऑफ द स्टेट और आर्मी का सुप्रीम लीडर भी अनाउंस कर दिया। उसके बाद जो रेफरेंडम हुआ उसमें सभी के मुंह पर एक ही सवाल था, Hitler वर्सेस हु।
ऑपोजिशन को खत्म करने के बाद और media को पालतू बनाने के बाद Hitler ने अपना असली चेहरा दिखाया। पहले वेस्टर्न Germany के डीमिलिटराइज जोन पर सर्जिकल स्ट्राइक, फिर ऑस्ट्रिया और चेकोस्लोवाकिया के एरियाज में एक्सपेंशन और फाइनली फ्रांस पर कब्जा 1940 में। यह सब होते होते और जब हो भी रहा था, देश के लोग जोर जोर से तालियाँ पीट रहे थे Hitler के लिए। नाजी Germany में गेस्टापो करके एक सीक्रेट फोर्स हुआ करती थी जो लोगों पर एकदम कड़ी नजर रखती थी। अरे वही काम जो आजकल आ, सोशल media और पेगासस जैसे सॉफ्टवेयर करते हैं। जर्मन सरकार के पास एक लाख पचास हजार इंफॉर्मेंट्स थे जो पूरे देश में लोगों पर नजर रखते थे और कोई भी जर्मन सरकार के खिलाफ अगर कुछ भी बोल देता तो इंफॉर्मेशन डायरेक्ट पहुँचती थी Hitler के पास। बेसिकली नाजी Germany में किसी की भी डेटा प्रिवेसी नहीं थी। हाँ, डेटा प्रिवेसी के नाम पर उनको मिलता था बाबा जी का ठुल्लू। नजर रखने के अलावा गेस्टापो का एक और भी काम था, एंटी नेशनल्स, tukde tukde gang के मेंबर्स को पहले ट्रोल करना, माने अब्यूज करना, उनको डराना धमकाना और फिर भी ना माने तो डिटेन कर लेना। गेस्टापो के पास प्रिवेंटिव अरेस्ट्स की पावर थी और इन अरेस्ट के बाद अक्सर लोग गायब ही हो जाते थे। हम्म। ये गेस्टापो इंफीरियर रेसेस जैसे जूज और जिप्सीज पर तो खासा नजर रखते थे और कोई भी प्रोटेस्ट शुरू होने से पहले ही उसको बंद करवा देते थे, मतलब फुल लॉकडाउन। 1993 से लेकर 1945 में Germany में जो हुआ वो याद करके आज भी जर्मन सिटीजन का हाल वही होता है जो बिग बॉस देखकर हमारे दिमाग का होता है। और इसीलिए हर जर्मन दुनिया में सबको यही बताता है कि भैया हमारी history आप मत रिपीट करिए। देखिए, स्कूल में जब हमें जर्मन history के बारे में पढ़ाया जाता है, World War 2 के बारे में पढ़ाया जाता है, तो आइडियाज देने के लिए नहीं पढ़ाया जाता है, ये इसलिए पढ़ाया जाता है जिससे हम ये बात सीखें कि ये सब कांड करने से, ये सब पागलपन करने से सिर्फ World War ही होता है, सुपर पावर कोई नहीं बनता है। और आज भले ही आप अपने पड़ोसी का प्रोसिक्यूशन होते देख चुप हैं, वॉर आपको दिखेगा और चुप नहीं रहेगा, क्योंकि जब आपका नंबर आएगा ना तब आपका कोई धर्म और आइडेंटिटी नहीं पूछेगा <laughs> और तब तक आपके लिए बोलने वाला भी कोई नहीं बचेगा। ये एपिसोड नाजी Germany के दौरान हुए सत्य घटनाओं पर आधारित है। इसमें आए पात्रों और तथ्यों का आज से कोई भी संबंध नहीं है। यदि इसका वर्तमान से कोई संबंध नजर आता है तो ये एकमात्र संयोग है। कैसा लगा deshbhakt पे ये history लेसन? history लेसन थोड़ा लंबा हो गया हो क्योंकि history लंबा होता है, लेकिन बनाना जरूरी था ये एपिसोड क्योंकि बड़े बुजुर्ग कह गए हैं कि history ऑफन रिपीट्स इटसेल्फ। तो ये history कहीं और रिपीट ना हो पूरे दुनिया में, हम यही आशा करते हैं। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा तो जरूर कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिए, अच्छा ना लगा तब भी कमेंट कर लीजिए, किसने रोका है। लेकिन अगर बहुत अच्छा लगा तो जरूर हमें सब्सक्राइब करिए, ये एपिसोड को शेयर करिए। और आपको ये मैं बता दूं कि ये एपिसोड बनाने के लिए हमें कम से कम दो हफ्तों का रिसर्च लगा है, स्क्रिप्टिंग लगा है, फैक्ट चेकिंग लगा है। तो अगर आप चाहते हैं हम ऐसे एपिसोड्स और बनाएं तो जरूर हमें सपोर्ट करिएगा। मेंबर बनिए देशभक्त के। दो आसान तरीके हैं, patreon dot com slash deshbhakt पे जा सकते हैं या फिर आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं नीचे और यूट्यूब पे डायरेक्ट मेंबर बन सकते हैं देशभक्त में। आप अनलॉक करेंगे कंटेंट, आप अनलॉक करेंगे कॉन्वर्सेशंस और आप अनलॉक करेंगे हमारा डिस्कॉर्ड सर्वर, जहां like minded people are having a conversation, are debating, लेकिन सब लॉजिक और फैक्ट्स के साथ। देखते रहिए Deshbhakt, more episodes coming up.